और कैसे हो आप सब, मैं आ चुका हूं COD mobile की एक और नई वीडियो के साथ। Undead Siege का वीक सिक्स आ चुका है और हमें कुछ न्यू टास्क मिले हैं। कैसे आप उनको कंप्लीट कर सकते हो वो आपको बताएंगे। यहाँ पर फर्स्ट टास्क है build a level five turret in Undead Siege nightmare. आपको नाइटमेयर मोड पर एक टरट लेवल फाइव का बिल्ड करना है, ये आपका हो जाएगा। नेक्स्ट है किल फाइव igniter Zombies. आपने Undead Siege मोड पर देखा होगा जिन ज़ॉम्बीज़ को आग लगा हुआ होता है और वो हमारे टरट के पास आकर ब्लास्ट हो जाते हैं, वो है भाइयों igniter Zombies. पांच igniter ज़ॉम्बी को किल करना है। नेक्स्ट टास्क है fix turret and base health five thousand point. बहुत ही सिंपल है, जब ज़ॉम्बीज़ आपके बेस को और टरट को डैमेज देंगे तब भाइयों रेंच का यूज़ करके उनकी हेल्थ को फिर से इंक्रीज़ करना है। फाइव थाउजेंड पॉइंट आपको करना होगा, ये हो जाएगा। नेक्स्ट टास्क है kill five zombies with throwable. इसको कंप्लीट करने के लिए चलते हैं गेम प्ले पर। हम आ चुके हैं गेम प्ले पर। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास ग्रेनेड है और मोलोटोव है। ग्रेनेड, मोलोटोव और ट्रिप माइन, ये सभी हमारे थ्रोएबल आइटम हैं। इनका यूज़ करके हमें दस ज़ॉम्बीज़ को किल करना है। बहुत ही सिंपल है, ये मिशन भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। मैच एंड हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हो हमने कुछ टास्क को कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही सिंपल टास्क हैं, आप भी भाइयों इनको इजीली कंप्लीट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर। Okay bye.